हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो कैसे हो आप सभी लोग? बच्चों उम्मीद करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई में पूरी तरीके से व्यस्त होंगे। मैं मनमोहित आपका हिंदी अध्यापक डाउटनट के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पर सभी बच्चों का बहुत बहुत welcome करता हूं, स्वागत करता हूं। तो बच्चों आज का हमारा ONE SHOT है क्या, व्याकरण का एक बेहतरीन टॉपिक उपसर्ग। तो आज हम एक ही क्लास में आज वो उपसर्ग के बारे में जानेंगे कि भाई उपसर्ग होते क्या हैं, उपसर्ग कितने प्रकार के होते हैं। तो इस प्रकार से हम आज की इस क्लास में आकलन करने जा रहे हैं। तो एक बार नजर डालते हैं अपनी अध्ययन सामग्री पर। तो आज की जो हमारी अध्ययन सामग्री है, आज हम क्या करने जा रहे हैं, सबसे पहले उपसर्ग की परिभाषा। सबसे पहले आप कोई भी टॉपिक पढ़ते हो तो आपको पता होना चाहिए कि भाई इस टॉपिक की परिभाषा क्या है, क्योंकि एग्जाम में आपको टॉपिक की परिभाषा लिखने के लिए आती है कि भाई इसका अर्थ क्या है, इसकी परिभाषा क्या है। तो हम जानेंगे कि उपसर्ग की परिभाषा क्या है, साथ ही साथ हम उपसर्गों का करेंगे वर्गीकरण और उपसर्ग के कितने भेद होते हैं, यानी उपसर्ग कितने प्रकार के होते हैं, इन पर भी प्रकाश डालेंगे। और भाई उपसर्ग के उदाहरण भी करेंगे, क्योंकि बिना उदाहरण के हमें चीजें समझ में नहीं आती हैं। हम कोई भी टॉपिक लें तो सबसे पहले उनके उदाहरण को देखना चाहिए कि उदाहरण से हमें आइडिया लगता है, हमें चीजें समझ में आती हैं और जब हम बार बार प्रैक्टिस करते हैं तो हम उन चीजों पर पकड़ बना लेते हैं। क्लियर? साथ में बहुवैकल्पिक प्रश्न करेंगे और इसी से संबंधित कुछ और प्रश्न भी देखेंगे। तो ओवरऑल आज का हमारा जो अध्ययन सामग्री है वो हम इस पे नजर डाल लिया है। तो फटाफट से क्या करना है, आपने पेन उठाना है, एक कॉपी लेनी है और भाई आपने हमारे साथ जुड़ जाना है। भाई सबसे अच्छी आदत क्या होती है एक छात्र की कि आप कोई वीडियो देखो, कोई भी क्लास देखो, ऑनलाइन ऑफलाइन, हिंदी पढ़ो, इंग्लिश पढ़ो, पेन कॉपी के साथ बैठो, तो इससे होता क्या है, जो चीज आपको पढ़ाई जा रही है, समझाई जा रही है, समझ में आ रही है, आपने उसे फोल्ड आपने नोट डाउन कर लिया। नोट डाउन तभी कर पाओगे जब आपके हाथ में कॉपी होगी, पेन होगा। तो जब आप नोट डाउन करोगे तो ये बन जाते हैं आपके नोट्स। पढ़ते पढ़ते मजाक मजाक में आपके नोट्स बन जाते हैं। इसके लिए आपको अलग से समय का निकालना नहीं पड़ेगा। और ये जो नोट्स होते हैं बड़ी परीक्षा में बड़े काम आते हैं, है ना। लोग कहते हैं ना हमें नोट्स बनाना सिखाओ सर, हमें नोट्स की ट्रिक बताओ। तो सबसे बेहतरीन ट्रिक है पढ़ते वक्त आप पेन कॉपी हाथ में लेके बैठो, आपके नोट्स तैयार। हर सब्जेक्ट के आपके पास नोट्स होने चाहिए, क्योंकि नोट्स एग्जाम में अच्छे नंबर दिलाने में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्लियर? जब आप लिखोगे तो राइटिंग अच्छी हो जाती है, जब आप लिखोगे तो आपकी स्पीड अच्छी हो जाती है। क्लियर? और जो व्यक्ति कहता है, जो बच्चा कहता है हमें याद नहीं होता, तो लिखकर याद करो, हंड्रेड परसेंट याद होगा आपको, हंड्रेड परसेंट याद होगा आपको। और ऐसी चीज कभी लिखी हुई वो कभी आप भूलोगे नहीं, ये भी गारंटी है। तो लिखने के इतने सारे फायदे हैं, मैंने आपको बता दिए। क्लियर? करना या ना करना ये आपकी मर्जी के ऊपर डिपेंड करता है। जितनी जल्दी आप ये आदत डालोगे आप आगे चल के, क्योंकि देखो बच्चे की आदत पड़ना ये थोड़ा सा आसान है, लेकिन जब बड़े पर आदत डालने की कोशिश करोगे तो नहीं होगा, है ना। क्योंकि कच्ची मिट्टी को कोई भी आकार दे दो, बच्चे को जैसा जैसी आदत डलवाओगे वैसी आदत पड़ जाएंगी। बड़े पर आपको ये आदत, आप सोचो कोई आदत डालने तो बड़ी मुश्किल होती है, इसीलिए बच्चों को ये चीजें बताई जाती हैं। चलो फटाफट से कम बैक आते हैं और अपने टॉपिक पर। तो आज का जो टॉपिक रहेगा वो हमारा है उपसर्ग। क्लियर? तो सबसे पहले कुछ स्मरणीय तथ्य देखते हैं कि भाई याद करने वाली यानी कि उपसर्ग कैसे याद करें। तो उपसर्ग से संबंधित हम कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर यहां पर प्रकाश डालेंगे कि भाई क्या क्या चीजें इसमें याद करने वाली हैं। तो देखो, पहला उपसर्ग मूल शब्द के आरंभ में जुड़ने वाला शब्दांश है। देखो ध्यान में समझना, पहला पॉइंट महत्वपूर्ण पॉइंट, ये क्या होता है? मूल शब्द के आरंभ में यानी कि शुरुआत में जब जो जो जुड़ता है उसी को कहा जाता है उपसर्ग। ठीक है, तो मूल शब्द के आरंभ में जुड़ने वाले शब्दांश होते हैं उपसर्ग। उपसर्गों का स्वतंत्र प्रयोग नहीं होता, ये हमेशा मूल शब्द के साथ प्रयोग किया जाते हैं। कभी भी उपसर्ग आप इंडिविजुअल इस्तेमाल नहीं कर सकते, उसका कोई सेंस ही नहीं बनेगा, उसकी कोई मीनिंग ही नहीं निकलेगी। ठीक है, तो आपको मूल शब्द के आरंभ में जो जुड़े उसी को कहा जाता है उपसर्ग। तो इसका स्वतंत्र प्रयोग नहीं हो पाता। उपसर्ग मूल शब्द के आगे जुड़कर उसके अर्थ में विशेषता या फिर परिवर्तन ला देता है, यानी कि विकार उत्पन्न कर देता है, यानी कि मूल शब्द के प्रारंभ में जुड़कर उस मूल शब्द के अर्थ को बदल देता है, उस मूल शब्द में परिवर्तन कर देता है। तो उपसर्ग का अपना एक विशेष महत्व होता है। बेहतरीन तरीके से आप उपसर्ग समझो तो आप अच्छे तरीके से जान पाओगे कि भाई किस प्रकार से उपसर्गों का प्रयोग करते हैं और भाई उपसर्गों का हिंदी के अंदर कितना महत्व होता है। एक उपसर्ग के एक से अधिक अर्थ हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। क्लियर क्वेश्चन आएगा तो आप लिख सकते हो कि एक उपसर्ग के एक से अधिक अर्थ हो सकते हैं। उपसर्ग की सहायता से विलोम शब्दों का निर्माण होता है। ठीक है, जब उपसर्ग हम लगा देते हैं तो यहां से विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द भी यहां से निकल के आते हैं। कैसे? जैसे कि सत्य, सत्य में आ उपसर्ग लगा दिया हो जाएगा असत्य, सत्य का असत्य अपोजिट हो गया, विलोम शब्द निकल गया। क्लियर? तो एक तो ये पॉइंट आपने याद रखना है। जैसे कि हिंसा, हिंसा में आ लग गया अहिंसा, बन गए विलोम शब्द। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं जो उपसर्ग के बारे में आपको याद होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। ये आपको कोई नहीं बताएगा, ये आपको कोई नहीं बताएगा, तो आपको पता होना चाहिए कि उपसर्ग क्या है, उपसर्ग की महत्वता क्या है। अभी हम आगे चलेंगे परिभाषा पे, लेकिन ये जरूरी तथ्य हैं जो आपको याद रखने हैं, स्मरण करने हैं। आप कभी नहीं भूलोगे। पॉइंट अगर आपको याद हो जाएंगे तो आप उपसर्ग कभी नहीं भूलोगे। हिंदी में उपसर्ग मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। हिंदी में उपसर्ग होते हैं तीन प्रकार के, है ना, तत्सम उपसर्ग, तद्भव उपसर्ग और भाई आगत उपसर्ग। ये तीन प्रकार के उपसर्ग जो हैं वो यहां पर जिनकी हम करेंगे प्रैक्टिस, है ना, जानेंगे कि कौन कौन से होते हैं, कैसे होते हैं। ठीक है, आगे बढ़े। चलो, तो अगर बात करें उपसर्गों के बारे में तो मुनियों पर होने वाले उक्त उपसर्गों के विस्तृत विवरण मिलते हैं, जैसे कि जैन साहित्य में विशेष रूप से इनका उल्लेख मिला है, क्योंकि जैन धर्म के अनुसार साधना करते समय उपसर्गों का होना अनिवार्य है और केवल वे ही व्यक्ति अपनी साधना में सफल हो सकते हैं जो उक्त सभी उपसर्गों का अविचलित रहकर झेल सके, है ना। तपस्या करना कोई मामूली बात नहीं है, है ना। जब आपने देखा होगा तपस्वी व्यक्ति जो होता है उसको किसी से कोई मतलब नहीं होता है, है ना। उसकी आंख तभी खुलती है जब उसकी तपस्या जो है पूर्ण हो जाती है। तो हिंदी धर्म कथाओं में ही साधना करने वाले व्यक्तियों को अनेक विघ्न बाधाओं का सामना करना पड़ता है, किंतु वहां उन्हें उपसर्ग की संज्ञा यदा कदा ही दी गई है। क्लियर? ये थोड़ा सा जानने के लिए हमने लिख दिया आपको, पहचानने के लिए। अब यहां से चलते हैं उपसर्गों के बारे में कि जो शब्दांश शब्दों के शुरुआत में जुड़कर उनके अर्थ में कुछ विशेषता या फिर परिवर्तन ला दें। ध्यान से समझिए, जो शब्दांश शब्दों के शुरुआत में जुड़े और जुड़कर उनके अर्थ में कुछ विशेषता या फिर कुछ परिवर्तन यानी चेंजेस, विकार उत्पन्न पैदा कर दें, उन्हीं को उपसर्ग कहा जाता है। क्लियर है? बात समझ में आ गई? उपसर्ग शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, उप और सर्ग। उप का मतलब है समीप और सर्ग मतलब सृष्टि करना, यानी कि शब्द के संयोग, दो शब्दों के संयोग से बना है। और हिंदी व्याकरण में प्रमुख उपसर्ग की संख्या है तेरह। क्या है? तेरह है हिंदी के अंदर। उपसर्गों की संख्या तेरह बताई गई है, जबकि संस्कृत में उपसर्गों की संख्या बारह बताई गई है। क्लियर? क्वेश्चन आएगा हिंदी में उपसर्गों की संख्या कितनी है, तो हिंदी में उपसर्गों की संख्या तेरह है। संस्कृत में उपसर्गों की संख्या कितनी है, तो भाई यहां पर बाईस है। इन दोनों को नोट डाउन कर लो अपनी कॉपी के अंदर। क्लियर है? प्रश्न आ सकता है। आगे बढ़ते हैं। क्लियर? तो परिभाषा देख लें तो किसी भी भाषा में उस अव्यय या शब्दांश को उपसर्ग कहते हैं जो मूल शब्द के आरंभ में लगकर उनके अर्थों को विस्तार, परिवर्तन या उनमें कोई विशेषता उत्पन्न करता है। क्लियर? उपसर्ग कहलाता है। ठीक है, जैसे कि आ है, अनु है, अप है, वी है। ठीक है, ये सब हिंदी के उपसर्ग है। यानी कि किसी मूल शब्द के आरंभ में लगे, प्रारंभ में लगे और उस मूल शब्द का अर्थ बदल जाए, यानी उस मूल शब्द में परिवर्तन आ जाए, उसी को उपसर्ग कहते हैं। क्लियर हो गया? यस और नो? चलो वेरी गुड। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तो भाई यानी कि मूल शब्द के आरंभ में लगे और उस मूल शब्द का अर्थ बदल दे, उन्हीं को उपसर्ग कहते हैं। तो इसका मतलब उपसर्गों की महत्वता तो है।
क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। उपसर्ग के अर्थ पे चलें तो उपसर्ग शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। अभी हमने बताया उप का मतलब होता है समीप और सर्ग का मतलब होता है सृष्टि करना। क्लियर है? अतः उपसर्ग का शाब्दिक अर्थ है किसी शब्द के समीप आकर नए शब्द का निर्माण करना, नए शब्द की रचना करना, उपसर्ग कहलाता है। क्लियर है? बहुत डीपली पढ़ा रहा हूं, बहुत ज्यादा डीपली जा रहा हूं, ठीक है, एक एक चीज को यहां बताता हुआ चल रहा हूं, ठीक है। दो शब्द हैं, उप का मतलब समीप, सर्ग का मतलब सृष्टि करना, ठीक है, यानी कि शब्द के समीप आकर एक नया शब्द बनाना। क्लियर है? किसी शब्द के समीप में आकर, यानी किसी शब्द के पास आकर, यानी कि उसके निकट आकर एक नए शब्द का निर्माण करना, सृष्टि का निर्माण करना, वो उपसर्ग कहलाता है। अर्थात ऐसे शब्दांश जो शब्दों के आदि में जुड़कर, आदि मतलब शुरुआत में जुड़कर, है ना, प्रारंभ में जुड़कर, आरंभ में जुड़कर, है ना, स्टार्टिंग में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, वे ही उपसर्ग कहलाते हैं। जैसे जैसे कि हार शब्द का अर्थ है पराजय। क्लियर? हार शब्द का मतलब क्या है भाई? हार गए, हारना यानी कि पराजित हो जाना, यही तो है। परंतु इसी शब्द के आगे लग जाता है प्र, तो क्या बन गया? प्रहार बन गया, प्रहार बन गया। केवल और केवल प्रा लगने से शब्द का, मूल शब्द का अर्थ बदल गया। जिस हार का मतलब था पराजय और वहीं पर लग गया प्र, तो भैया प्रहार का मतलब ही कुछ और होता है। प्रहार का तो मतलब ही कुछ होता है। तो प्रहार यानी जिसका अर्थ है चोट करना, है ना, करारा प्रहार करना यानी कि चोट करना। क्लियर? अभी हार का मतलब था क्या भाई? पराजित होना। और जब प्रा लगने से क्या होता है? हार मूल शब्द यानी हार का अर्थ बदल गया। क्लियर है? यानी कि पराजय से हो गया चोट करना। किसकी वजह से हुआ? उपसर्ग की वजह से हुआ, उपसर्ग की वजह से हुआ। तो इसी वजह से उपसर्गों का बहुत ज्यादा महत्व है। क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई? आगे बढ़ते हैं। अब इसी तरीके से आ जोड़ने से बन जाता है आहार। शब्द वही है, शब्द वही है, प्रा जुड़ गया तो बन गया प्रहार, और आ जुड़ गया तो बन गया आहार। क्लियर? प्रा और आ, मूल शब्द वही है, हार। हार, हार का मतलब पराजय। क्लियर? आहार का मतलब भोजन, ठीक है। संहार, इसी के आगे संग लग गया, संहार।
यानी कि सम जोड़ने से संहार, यानी कि कहते हैं संहार कर देना, विनाश कर देना, ठीक है। और वी जोड़ने से बन गया विहार। तो मूल शब्द में प्रत्यय लगने से उसके कितने सारे अर्थ निकल गए, कितने सारे अर्थ निकले गए, है ना। आ से हो गया आहार, सम से हो गया संहार, और वी से हो गया विहार, और प्रा से हो गया प्रहार, ठीक है, प्रा से हो गया प्रहार। क्लियर? शब्द वही है लेकिन प्रारंभ में उपसर्ग लगने की वजह से इसका अर्थ बदल गया। क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई? आगे बढ़ते हैं। चलो, उपर्युक्त उदाहरण में प्रा और आ, सम और वी का अलग से कोई अर्थ नहीं, क्योंकि ये स्वतंत्र इस्तेमाल नहीं किए जा सकते। ये तो शब्द के ही प्रारंभ, किसी भी शब्द के प्रारंभ में जुड़ते हैं और उसी की वजह से उसी की वजह से क्या होता है, उस शब्द में विकार उत्पन्न होता है, यानी कि चेंजेस आती है, परिवर्तन आता है, ठीक है। लेकिन इनका इंडिविजुअल कहीं इस्तेमाल नहीं होता क्योंकि उसका अर्थ ही नहीं होगा। क्लियर हो गया? वी का क्या अर्थ है, प्र का क्या अर्थ है, आ का क्या अर्थ है, ठीक है। लेकिन हार में जुड़ गया तो देखो विनाश हो गया, विहार हो गया, आहार हो गया, प्रहार हो गया, ठीक है। हार शब्द के आदि में जुड़ने से उसके अर्थ में इन्होंने परिवर्तन कर दिया है। इसका मतलब हुआ ये सभी शब्दांश हैं और ऐसे शब्दांशों को ही उपसर्ग कहते हैं। उदाहरण दे दिया, अब नहीं आप भूलोगे। क्लियर है? अब नहीं भूलोगे आप, यस और नो। चलो, एक उपसर्ग के कई अर्थ हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, अर्थात उपसर्ग का कोई निश्चित अर्थ नहीं होता, ठीक है। वे शब्द में जुड़ने के पश्चात ही अर्थ देते हैं और ये अर्थ भिन्न भिन्न शब्दों में अलग अलग होते हैं। जैसे कि आ धन मन, अमन, यहां पर आ उपसर्ग शांति के अर्थ में प्रयोग किया गया है, ठीक है। और आ धन चल, अचल, यहां पर नहीं के अर्थ में प्रयोग किया गया है। क्लियर? तो ये चीजें समझने वाली हैं, इन चीजों के बेसिक चीजें हैं, इनको अगर आप समझते हो अच्छे तरीके से, इनकी प्रैक्टिस करते हो, तो भाई जीवन में आगे चलकर कभी भी उपसर्ग से संबंधित आपको कोई दिक्कत या परेशानी होने वाली नहीं है। चलो आप उपसर्ग के उदाहरण लेते हैं, जैसे कि अछूता, आ धन छूता अछूता, अन धड़ पड़ अनपढ़, भर पेट, अधपका, बिन बादल, समतल। तो इसमें देखो क्या है, इसमें आ उपसर्ग है, इसमें अन है, इसमें भर है, इसमें अध है, इसमें बिन है, इसमें सम है, ठीक है। तो उपसर्ग का कोई स्वतंत्र अर्थ नहीं होता। पहले बात तो यह है कि भाई एक उपसर्ग जो है उसका कोई अर्थ नहीं होता। जैसे उपर्युक्त प्रथम उदाहरण में आ का प्रयोग अभाव के लिए है, ठीक है, और हीन नहीं के अर्थ में हुआ है, परंतु इसी अर्थ में आ का प्रयोग हम वाक्य में शब्द के रूप में नहीं कर सकते। ये किसी शब्द में जुड़ने पर उस शब्द को नया अर्थ दे देते हैं। क्लियर है? यही इनकी इंपॉर्टेंस है, यही इनकी महत्वता है। क्लियर हो गया? अब आगे लेके चलते हैं और अन्य के अर्थ की बात करें, इसके और अर्थ क्या निकल के आ सकते हैं, तो भाई वो भी यहां पर है। तो किसी प्रकार का उत्पाद, यानी कि वह पदार्थ जो कोई पदार्थ बनाते समय बीच में संयोगवश बन जाता है। ध्यान से समझना, एक और एग्जाम्पल दे रहा हूं ताकि आप अच्छे तरीके से समझ जाओ इसके अर्थ को और फिर कभी जीवन में ना भूलो। वह पदार्थ जो कोई पदार्थ बनाते समय बीच में संयोगवश बन जाता है या निकल जाता है, जिसको बोलते हैं बाय प्रोडक्ट, बाय डिफॉल्ट। ठीक है, जैसे कि गुड़ बनाते समय जो शीरा निकलता है, गुड़ देखा है आपने, जब गुड़ बना रहे होते हैं तो उसमें से शीरा निकलता है, तो वह गुड़ का उपसर्ग कहलाएगा। क्लियर? बुरा लक्षण या अपशकुन, उपद्रव या विघ्न योगियों की योग साधना के बीच होने वाले विघ्न को उपसर्ग कहते हैं। क्लियर हो गया? यहां तक चीजें समझ में आ गई? चलो और आगे लेके चलें, और आगे लेके चलते हैं। अब उपसर्ग की पहचान कैसे की जाए? उपसर्ग की पहचान, तो भाई उपसर्ग हमेशा मूल शब्द के आरंभ में प्रयुक्त होते हैं। अभी आपको समझाएंगे, अभी आपको उदाहरण से समझाएंगे तो आपकी तुरंत समझ में आ जाएगा, और आप जब बार बार इसकी प्रैक्टिस करोगे, अभ्यास करोगे, तो फिर आप फिर भूलोगे नहीं। क्लियर? जैसे कि परलोक, पराजय, अनमोल, ठीक है, तो देखो परधन लोक, परलोक। इसी तरीके से जय, ये है मूल शब्द, इसमें जुड़ गया है ना पर, तो पराजय। इसी तरीके से मोल, ये मूल शब्द है, अनमोल, तो यहां पर पर, परा, अन, ये सभी उपसर्ग प्रयुक्त हुए हैं। क्लियर हो गया? ये है इनकी पहचान। क्लियर है? मूल शब्द के आपको पता चल जाएगा, जब आप बार बार इसका अभ्यास करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसका मूल शब्द क्या है। अभी हम बहुत सारे शब्दों की यहां पर क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, अभ्यास करेंगे। ठीक है, कोई चीज आपसे छूटेगी नहीं। ठीक है, और इन चीजों पर मैंने कहता हूं कि अगर आपने सही से पकड़ बना लिया तो सिंपल सी चीज है, उपसर्ग से संबंधित कोई भी प्रश्न जो आएगा तो कम से कम आपसे छूटोगे नहीं। ठीक है, तो कुछ शब्दों के पूर्व एक से अधिक उपसर्ग भी लग सकता है। ठीक है, ये तो उपसर्ग की बात थी, लेकिन मूल शब्द के आरंभ में, प्रारंभ में, स्टार्टिंग में, शुरुआत में एक से अधिक उपसर्ग भी होते हैं। ठीक है, जैसे कि प्रत्यपवाद, समालोचन, व्याकरण और व्यवहार। अब यहां पर देखो, प्रत्यपवाद, प्रति धन अप धन वाद, प्रति और अप, इसके अंदर दो उपसर्ग लगे हुए, ठीक है। समालोचन में लोचन मूल शब्द है, सम धन आ धन लोचन, तो सम और आ ये दो क्या हैं, उपसर्ग हैं। इसी तरीके से व्याकरण में वि धन आ धन करण बराबर व्याकरण। इसी तरीके से हार मूल शब्द है और वि धन अव धन हार बराबर व्यवहार। समझ में आ गई? अब यहां पर प्रति अप समालोचन में सम आ, व्याकरण में वी और आ और व्यवहार में वी, अब दो दो उपसर्ग यहां पर प्रयोग किए गए हैं। क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई? यानी कि एक मूल शब्द के आरंभ में एक शब्द, एक जो है उपसर्ग नहीं बल्कि दो दो उपसर्ग भी हो सकते हैं। क्लियर हो गया? चलो आगे चलें, चलिए भाई आगे चलते हैं। उपसर्ग का वर्गीकरण। अब चलते हैं उपसर्ग के वर्गीकरण में। तो भाई उपसर्ग को निम्नलिखित भागों में विभाजित किया जा सकता है। कौन कौन से में? हिंदी के उपसर्ग। अब हम इनका वर्गीकरण करने, ध्यान से समझो कि किस किस उपसर्ग जो है वो हिंदी के उपसर्ग क्या हैं, संस्कृत के उपसर्ग क्या हैं, अरबी भाषा के उपसर्ग क्या हैं, उर्दू के क्या हैं, फारसी के क्या हैं और अंग्रेजी के उपसर्ग क्या हैं। तो हमने इनका वर्गीकरण इस प्रकार से किया है, ठीक है। हिंदी के उपसर्ग, संस्कृत के उपसर्ग, अरबी, उर्दू और फारसी के उपसर्ग और अंग्रेजी भाषा के उपसर्ग, है ना। जरूरी नहीं कि केवल हिंदी में ही उपसर्ग होते हैं, हिंदी के अलावा किसमें होते हैं भाई? अंग्रेजी में भी उपसर्ग होते हैं, संस्कृत में भी उपसर्ग उपसर्ग होते हैं, अरबी में भी उपसर्ग होते हैं, उर्दू में भी उपसर्ग होते हैं, फारसी में भी उपसर्ग होते हैं। तो उपसर्ग के समान प्रयुक्त होने वाले संस्कृत के अव्यय शब्द, ठीक है। नोट करने वाली चीज क्या है यहां पर? उपसर्गों की कोई निश्चित संख्या नहीं है, पहले बता दिया। यहां जो संख्या दी जा रही है वे उनके प्रयोग के आधार पर दी जा रही है। हमने अभी जो बताया आपको वो केवल और केवल प्रयोग के आधार पर है, ठीक है। ये चीजें ज्यादा उपयोग होती हैं, ज्यादा प्रयोग होती हैं, तो हमने हिंदी में और संस्कृत में जो उपसर्गों की संख्या बताई है केवल और केवल प्रयोग के आधार पर बताई है, ठीक है। यही प्रयोग होते हैं और यही प्रश्न जब आता है तो यही उनके उत्तर हो जाते हैं। हालांकि वैसे कोई निश्चित संख्या नहीं, ठीक है, ऑथेंटिकेशन जिसको बोलते हैं, प्रमाणित, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हिंदी के उपसर्ग की बात करें तो हिंदी में प्रमुख उपसर्ग की संख्या तेरह है। इन्हीं संख्या की बात हो रही है, ये कोई निश्चित संख्या नहीं है, प्रमाणित नहीं है, ठीक है। ये केवल और केवल प्रयोग के आधार पर निकाली है कि भाई हिंदी में तेरह है उपसर्गों की संख्या। और जो कौन कौन से हैं, आ है, अन है, का, कु, दु, नी, औ, अब, भर, सु, अध, उन, पर, बिन आदि हिंदी के प्रमुख उपसर्ग के उदाहरण अर्थ सहित हम अभी आपको बताएंगे कौन कौन से।
ठीक है, क्लियर हो गया। उदाहरण देख लेते हैं। आ उपसर्ग जो है इसका मतलब क्या है? अभाव के लिए इस्तेमाल होगा, ये निषेध के लिए होता है, जैसे कि अछूता। ठीक है, अछूता, अथा, अटल, इसमें किस उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है? इसमें आ उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। इसी तरीके से अध, अध मतलब आधे के लिए, ठीक है, अध पका, एक तो चीज पक जाती है, हम कहते नहीं कि भाई देख लो पक गई कि नहीं पक गई, तो आप कहोगे नहीं यार अधपका है अभी, अधपका मतलब आधा पक गया है और आधा कच्चा है, तो उसको बोलते हैं अधपका। ठीक है, अध कच्चा, आधा कच्चा। इसी तरीके से अधमरा, अरे मार ही डालोगे क्या, मार मार के तुमने इसे अधमरा कर दिया, यानी कि मरा नहीं है लेकिन मरने की अवस्था में तो पहुंचा दिया, उसको बोलते हैं अधमरा। ठीक है, और अध कचरा। तो यहां पर कौन से उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है? यहां पर अध उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। क्लियर। अब चलते हैं अन, यानी कि अभाव निषेध के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। यहां पे अनमोल, अनबन, अनपढ़, तो क्या हुआ? अन का इस्तेमाल हुआ है यहां पर, किसका? अन उपसर्ग का इस्तेमाल किया है। इसी तरीके से उन यानी कि एक कम, उन मतलब एक कम, जैसे कि उनतीस, तीस में एक कम उनतीस, उनसठ यानी कि साठ में एक कम उनसठ। ठीक है, इसी तरीके से उनहत्तर, सत्तर में एक कम उनहत्तर, उसी तरीके से उनतालीस यानी कि चालीस में एक कम। क्लियर हो गया। और आपको बता दें उनतीस, उनसठ, उनहत्तर, उनतालीस, इन्हें लिखने में पसीने छूट जाते हैं, पसीने छूट जाते हैं। ठीक है, तो इनकी अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लो, कभी किसी ने कुछ चीज पूछ ली तो कम से कम इनके बारे में बता तो सकते हो। तो यहां किसका इस्तेमाल हुआ है? उन उपसर्ग का इस्तेमाल हुआ है। किसका? उन। इसी तरीके से अ और अव, अ और अव, अ अव हीन निषेध के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि अवगुण, अवघर, अवसर, अवसान। ठीक है, इसी तरीके से का यानी कि बुरा और हीन के लिए कपूत, कचोट, तो का यहां पर इस्तेमाल किया गया है किसका? का उपसर्ग का। ठीक है, कहते नहीं पूत कपूत सुनी है पर ना माता सुनी कुमाता, को। ठीक है, ये क्या है? उपसर्ग है। को यानी कि बुरा, कुचाल, कुचैला, कुचक्र।
है ना। इसी तरीके से का और कु, ये दोनों ही उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। यहां पर दु यानी कि कम बुरा दो, दुबला, दुलारा, दुधारू, दुरंगा, दुलत्ती, दुभाषिया, यानी कि दो भाषाएं जानने वाला, दुभाषिया। तो यहां पर दु उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है, यहां पर कु उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है, और यहां पर नि यानी कि निगोड़ा, निडर, निहत्ता और निकम्मा, इसमें नि उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। इसी तरीके से परलोक, परोपकार, परसर्ग और परहित, इसके अंदर पर उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, बिना निषेध यानी कि बिन ब्याहा, जिसका ब्याह ना हुआ हो, बिन ब्याहा, बिन बादल, कहते हैं ना बिना बादल बरसात हो रही है, बिन बादल बरसात हो रही है। ठीक है, बिन पाए, बिन जाने, तो यहां पर बिन उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, इसीलिए अब अब यहां से किसकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है, इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है उपसर्ग की। ये अलग से इस्तेमाल नहीं होंगे, लेकिन इस शब्द में इस्तेमाल होकर जो है शब्द के अर्थ को बदल देते हैं। भरपूरा, भरपेट, भरपूर, भरसक, भरमार। हमने भरसक प्रयास किया लेकिन हम पहुंच नहीं पाए। ठीक है, तो भर उपसर्ग का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से सुडौल, सुजान, सुघड़ और सुफल, यहां पर हमने सु उपसर्ग का इस्तेमाल किया है। क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई। यही तेरह उपसर्ग जो है वो प्रमुख तौर पे हैं। ठीक है, यही अधिकतर चलन में है और यही पूछे जाते हैं। क्लियर। हिंदी के अन्य उपसर्ग के उदाहरण आगे दिए जाएंगे, जैसे कि आप, है ना, मतलब स्वयं। ठीक है, आप जैसी, आप सुनी, आप बीती। ठीक है, उ उजड़ना, उचक्का, उशरी, ऊंचा। औ अवगुण, अवसर, अवतार, औचक, औरत। ठीक है, नीच और बुरे के लिए कायर, काजल, है ना, चिरकाल, चिरायु, चिर परिचित, चिरंजीव। इसी तरीके से चौ, चौराहा, चौमारा, चौमुखी, चौमुखी, दो चौगुना या फिर चौपाई। इसी तरीके से तीन के आगे तिराहा, तिकोना, तिपाई, तिरंगा, तिगुना, तिपहिया, है ना, जिसमें तीन पहिए हों, है ना, जिसमें तीन रंग हो। तिगुना जो तीन गुना हो, तिकोना जिसके तीन कोने हो, तिराहा, है ना, जो तीन राहें जहां मिलती हो, तिराहा, है ना, नकुल। तो इन सब में आप, उ, औ, का, चिर और चौ, ती और ना उपसर्गों का इस्तेमाल किया गया है। क्लियर है? और आगे लेके चलते हैं।
क्लियर है? नाना विभिन्न यानी कहते हैं नाना प्रकार, नाना प्रकार, नाना स्वरूप, है ना, अलग अलग स्वरूप, भिन्न भिन्न स्वरूप। इसी तरीके से पचरंगा, पांच रंगों वाला, है ना, पचमेल, है ना, पंच पंच पचमढ़ी, ये है पंचमढ़ी, ये वाला पचमढ़ी, ठीक है, पंच, ठीक है। तो नाना यहां पर पच, इसी तरीके से बहुवचन बहुमूल्य, यहां पर बहु, वो वाली घर वाली बहू नहीं है ना, बहुवचन बहुमूल्य, ठीक है, इसी तरीके से। अच्छा, इसमें सा के साथ इस्तेमाल करोगे तो अच्छे के लिए इस्तेमाल, जैसे कि सपूत, सहित या फिर समान, ठीक है, समतल, समकोण, समकक्ष या फिर समकालीन, ठीक है। तो सा और सम उपसर्गों का यहां पर इस्तेमाल किया गया। इनमें से कुछ उपसर्ग का प्रयोग समास में भी होता है। उदाहरण के लिए जैसे तिराहा, है ना, तीन रास्तों का संगम, इसमें प्रथम पद ती उपसर्ग और संख्यावाची है, अतः इसमें द्विगु समास होगा। लो जी, समास का भी इसके अंदर एड ऑन हो गया। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अब चलते हैं उपसर्ग के भेद पर। देखो यहां तक चीजें समझ में आ गई, हमने वर्गीकरण कर दिया, वर्गीकरण तक चीजें समझ में आ गई, अर्थ जाना हमने, हमने परिभाषा जानी, अलग अलग प्रकार से हमने आपको उदाहरण दिए, हमने अभी आपको कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जाने, आपको बताया कि भाई किन उपसर्ग से संबंधित इन चीजों को हमें याद रखना है। इन चीजों को अगर हम याद रखेंगे तो हम उपसर्गों को कभी जीवन में भूलेंगे नहीं, है ना। चीजें याद करने वाली जो चीजें हैं वो हमने आपको बता दी। अब चलते हैं उपसर्ग के भेद, उपसर्ग के प्रकार पर कि भाई उपसर्ग कितने प्रकार के होते हैं, कितने भेद होते हैं। तो भाई उपसर्ग के मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं ये, ठीक है। तो तीन प्रकार के भेद होते हैं। पहला है तत्सम उपसर्ग, दूसरा है तद्भव और तीसरा है आगत, ठीक है। एक एक करके करते हैं। तो तत्सम उपसर्ग यानी कि जो उपसर्ग संस्कृत भाषा के शब्दों के साथ ही हिंदी भाषा में भी आ गए हैं, तत्सम उपसर्ग कहलाते हैं, ठीक है। तत्सम शब्द से आपको पता चल गया होगा जब हमने तत्सम शब्द पढ़ाए थे कि संस्कृत निष्ठ शब्दों को तत्सम शब्द कहा जाता है। क्लियर है? यानी कि जो संस्कृत में इस्तेमाल किए गए वही संस्कृत के शब्द जो है हिंदी में भी एज it इस्तेमाल करते हैं, तो उनको कहा जाता है तत्सम। अब यहां पर जो उपसर्ग संस्कृत भाषा के शब्दों के साथ ही हिंदी भाषा में आ गए हों उन्हीं को तत्सम उपसर्ग कहते हैं। तो दोनों का एक ही रहेगा, मिलता जुलता, ध्यान में रखना इस चीज का। तत्सम शब्दों से तत्सम उपसर्ग आप जानने का आपको यहां पर मौका मिल गया। जैसे कि अधिकार, अधि धन कार बराबर अधिकार। इसी तरीके से आगम, गम आ, तो आ उपसर्ग का यहां पर इस्तेमाल किया है, तो ये क्या है? ये तत्सम उपसर्ग है। अब तत्सम के बाद आता है तद्भव। तद्भव क्या है भाई? तद्भव शब्द को हमने आपको बताया था, पढ़ाए थे नहीं पढ़ाए थे, कि जो तत्सम शब्द होते हैं इन्हीं का परिवर्तित स्वरूप जो है तद्भव होता है। यानी कि जब हम मॉडिफाइड कर देते हैं जिन शब्दों को अपने हिसाब से, है ना, अपनी भाषा में इस्तेमाल आ, करते हैं जब, तो वो हो जाते हैं तद्भव। तो यहां पर ये मूलतः संस्कृत से विकसित हैं, इनका प्रयोग हिंदी के मूल शब्दों के साथ होता है, जैसे कि अटल, है ना, कपूत, ठीक है। तो यहां पर आ और का, ये क्या हो गए? तद्भव उपसर्ग के उदाहरण। अब जाता है आगत उपसर्ग। आगत मतलब अरबी, फारसी और अंग्रेजी आदि विदेशी भाषाओं के लिए से लिए गए शब्दांशों को आगत उपसर्ग कहा जाता है। ध्यान से समझो, आगत में क्या आ जाता है? आगत में सब आ जाते हैं, है ना, अरबी, फारसी, अंग्रेजी, है ना, आदि भाषाओं से जो लिए गए शब्दांश हैं, है ना, उनको आगत यानी कि वहां से लिए गए आए, वो उनको कहा जाता है आगत उपसर्ग। जैसे कि दिमाग, बद दिमाग, मिजाज, खुश मिजाज, ठीक है। तो ये सब क्या है? ये आगत उपसर्ग के उदाहरण है, ठीक है। क्लियर हो गया, प्रकार समझ लिए हमने। अब आप ये समझते हैं तत्सम उपसर्ग के उदाहरण। तत्सम उपसर्ग उपसर्ग के उदाहरण देखें तो अति मतलब अधिक, अत्याचार, अत्यंत, अतिरिक्त और अत्यधिक। इसमें किसका इस्तेमाल किया गया है? इसमें अति का इस्तेमाल किया गया है। इसमें उपसर्ग कौन सा है? अति। ध्यान से समझना, ध्यान से समझना। अत्याचार आ जाएगा तो पूछ लिया जाएगा कि भाई इसमें कौन सा उपसर्ग है, ठीक है। अत्यंत पूछ लिया जाए, अतिरिक्त पूछ लिया जाए, अत्यधिक पूछ लिया जाए, तो इसके अंदर जो उपसर्ग है वो इस्तेमाल किया गया है अति। क्लियर। अब अधिकार, अध्यक्ष, अधिकरण, इसमें क्या है? इसमें अधि, अधि उपसर्ग है। क्लियर। अति आ गया, अधि आ गया। अब चलते हैं अनुचर, अन्वय, अनुसार और अनुभव। तो भाई उपसर्ग बना हमारा अनु, ठीक है। अनु मतलब पीछे पीछे, पीछे समान। अप मान, अप यश, अप व्यय, अप शकुन। क्या आ रहा है? अप।
क्या है? Up, very good. अहिंसा अमर अधर्म अन्याय, अहिंसा अमर अधर्म अन्याय, क्या आ रहा है? वेरी गुड, आ, ठीक है, आ, आ उपसर्ग। इसी तरीके से अभियोग, अभिमान, अभिलाषा, अभिनव, इसके अंदर अभी उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। आप अभी अलग नहीं कर सकते, आ का इस्तेमाल अलग करो, आ का मतलब क्या बनता है? कुछ नहीं बनता, ठीक है। लेकिन हिंसा में जोड़ दिया आपने अहिंसा, है ना, अहिंसा परमो धर्म, है ना, सत्य के साथ आ जोड़ दिया आपने असत्य, ठीक है। तो आ, अप, अनु, अधि, अति, अभि, इनको अलग लिखोगे कोई अर्थ नहीं पाओगे, लेकिन शब्द में जोड़ दिया तो शब्द का कितने सारे शब्दों के अर्थ जो हैं वो भिन्न भिन्न आपको मिल जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। आगमन, आगम, आजन्म या फिर आचरण, इसमें आ का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से उत्कर्ष, उत्थान, उत्तम और उत्तेजना, इसमें उत, उत, क्लियर है। इसी तरीके से उपवन, उपकार, उपयोग और उपदेश, ठीक है। तो क्या हुआ? उप, उप। इसी तरीके से दुर्गम, दुर्जन, दुर्बल और दुराचार, तो दुर इस तरीके से द र डैश, ठीक है। निर्भर, निर्दोष, निर्गुण और निर्विकार, तो निर का इस्तेमाल हुआ है इसमें, निर, दुर, उप, उत और आ, यहां पर यह है तत्सम उपसर्ग के उदाहरण। और आगे लेके चलते हैं, निचला, निषेध, निबंध और निवास, इसमें आया है नि उपसर्ग। इसी तरीके से पराजय, पराभव, पराक्रम और परामर्श, इसमें क्या आया है? इसमें परा का इस्तेमाल किया गया है। इसी तरीके से प्रतिकूल, प्रतिध्वनि, प्रत्यागमन, तो क्या आ रहा है? प्रति आ रहा है। ध्यान से समझना इस चीज को, क्लियर। पर्यावरण, परिणाम, परिवर्तन और परिक्रमा, तो क्या आया? परे, क्लियर। इसमें परे है, प्रति है, परा है और नि है। अब क्या है? प्रयत्न, प्रकार, प्रयोग, प्रताप, प्रबल, प्रस्ताव, तो भाई प्र का इस्तेमाल हुआ है। क्लियर हो गया? चलो आगे चलें तो संस्कृत के शब्दों का उपसर्ग के रूप में प्रयोग हम करना सीखेंगे। किस प्रकार से? जैसे कि कुकर्म, कुपुत्र और कुरूप, यहां पर कु का इस्तेमाल हुआ है, कुपसर्ग का इस्तेमाल हुआ है। सुकर्म, सुपुत्र, सुपात्र और सुरूप, यहां पर सुपसर्ग का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से पुरोहित और पुरस्कार, पुरः, ठीक है। इसी तरीके से पुनर्जन्म और पुनरागमन, पुनः आगमन, ठीक है, पुनः आगमन, ठीक है, पुनरागमन, पुनरागमन, पुनर्जन्म, पुनः जन्म। आगे बढ़े, चिरंतन, चिरकाल और चिरायु, इसमें किसका इस्तेमाल हुआ है? इसमें चिर का इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। सजल सहर्ष में सा का इस्तेमाल हुआ है और सत्कार, सज्जन, सत्कारी में सत का इस्तेमाल हुआ है, सता हलंत आएगा इसके अंदर। आविर्भाव, आविष्कार, यानी कि आवी का इस्तेमाल हुआ है, आवि, ये संस्कृत के हैं, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब तद्भव उपसर्ग के उदाहरण देख लेते हैं। तत्सम के समझ में आ गए, अब तद्भव के समझ में आए आएंगे तो आपको देखो क्या, उजाड़ और उनींद, जैसे कि ऊ का इस्तेमाल हुआ है इसके अंदर। इसी तरीके से कपूत हो गया, निहत्था, निकम्मा और निडर, इसमें नी का इस्तेमाल हुआ है। भरमार, भरपेट में भा का भर का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से अनबर, अनपढ़, अनशन, उन्नीस है ना, दुगुना, दुभाषिया, अधजला, अधमरा, तो यहां पर अध, दु, उन, अन, नी, का और ऊ का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से विदेशी आगत उपसर्ग के उदाहरण देखते हैं, है ना, आगत उपसर्ग के उदाहरण देखते हैं, है ना। आगत यानी कि विदेशी, है ना, जो बाहर से लिए गए हैं, जैसे कि कम, कमजोर, कमबख्त और कमसिन, तो यहां पर कम का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से खुशबू, खुशकिस्मत, खुशदिल, यहां पर खुश का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से बाकायदा, बावजूद और बा अदब, तो यहां पर बा का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से दर असल, दर हकीकत, यहां पर दर का इस्तेमाल हुआ है। क्लियर हो गया? चलो भाई, नाराज, नापसंद, नालायक, इसमें ना का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से लापता, लाचार, लाजवाब, ला का इस्तेमाल हुआ है। सरहद, सरताज, सरपंच, सर का इस्तेमाल हुआ है। हम वतन, हम उम्र, हम दर्द, हम का इस्तेमाल हुआ है। हर आदमी, हर साल, हर रोज, हर का इस्तेमाल हुआ है। ये आगत हैं, आगत, ठीक है, आगत उपसर्ग। बेसमझ, बेईमान, बेजान और बेचैन, इसमें बे का इस्तेमाल है। गैर जरूरी, गैर मुल्क, गैर हाजिर और गैर कौम, गैर कानूनी, ठीक है, तो गैर का इस्तेमाल हुआ है। ये शब्द क्या है? ये आगत शब्द है, आगत उपसर्ग है। क्लियर हो गया? यहां तक चीजें समझ में आ गई? तो हमने आह, तत्सम उपसर्गों के बारे में जाना, तद्भव के उदाहरण जाने, आगत के उपसर्ग के बारे में जाना। अब चलते हैं संस्कृत के उपसर्गों पर। संस्कृत के उपसर्ग जो है प्रमुख संख्या इनकी बाईस बताई गई है। अति, अधि, अनु, अन, अप, अपि, अभि, अव, आ, उत, उद, उप, दुर, आदुस, नि, निर, निर और निस, परा, परि, पर, प्रति, वि, सम और सु। तो प्रमुख संस्कृत के उपसर्ग और उनके उदाहरण अर्थ सहित हम देखते हैं। तो अति उपसर्ग का अर्थ अधिक है, ठीक है, परे, उस पार, ऊपर, ठीक है। तो अति उपसर्ग के उदाहरण हम देखेंगे तो अतिशय, अतिरेक, अतिमानव, अत्याचार, अत्यंत, अतिक्रमण, अतिवृष्टि, अतिरिक्त और अत्यधिक। अधि उपसर्ग का देखते हैं। अधि उपसर्ग का अर्थ होता है ऊपर यानी कि श्रेष्ठ। तो अधि उपसर्ग के उदाहरण देखते हैं तो अधिकरण, अधिकार, अधिगम, अधिनायक, अधिपति, अधिसूचना, अधीन, ठीक है, अध्यक्ष, अध्ययन, अध्यादेश और अध्यापन, ये सब क्या है? ये अधि उपसर्ग के उदाहरण। उसके बाद अनु पे चलते हैं। अनु उपसर्ग पे चलते हैं तो अनु यानी कि पीछे समान, अनुकरण, अनुकूल, अनुक्रम, अनुच्छेद, अनुज, अनुताप, अनुदान और अनुभव, ये अनु उपसर्ग के उदाहरण है। इसी तरीके से अनुमोदन है, अनुराग है, अनुवाद है, अनुसार है और अन्वय है। इन सभी में अनु उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। अना उपसर्ग का मतलब क्या है इसका? अना अभाव, रहित। अन उपसर्ग के उदाहरण है अनादि, अनंत और अनेक। अप उपसर्ग के उदाहरण देख लेते हैं। अप उपसर्ग का अर्थ बुराहीन। अप उपसर्ग के उदाहरण देख लो तो भैया अपकर्ष, अपमान, अपकार, अपशकुन, अपयश, अपकीर्ति, अपराध, अपहरण, अपव्यय, अपकर्ष, अपशब्द और अपभ्रंग। क्या आया शुरुआत में? अप, ठीक है, अप उपसर्ग। अब अपि उपसर्ग, आवरण, आच्छादन, इसका मतलब होता है जैसे कि अपिधान। अभी की बात करें तो भाई अभिनंदन, अभिलाप, अभिमुख और अभिनय, अभ्युत्थान, अभ्युदय और अभिमान, अभिसार, अभिप्राय, अभियान, अभिज्ञान, ठीक है, ये अभि उपसर्ग के उदाहरण हो गए। अब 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 का मतलब अवगणना, अवतरण, अवकृपा, अवगुण, अवसाद, अवगत, अवकाश और अवसर। अब मतलब हीन या फिर नीच, अवलोकन, अवस्था या फिर अवज्ञा, ये अब के उदाहरण हैं। आ उपसर्ग पे चलते हैं। आकंठ, आजन्म, आरक्त, आगमन, आदान, आक्रमण, आकलन।
है ना, जिसका मतलब है तक या फिर समेत। इसी तरीके से उत पे चलें तो भाई उत्कर्ष, उत्तीर्ण, उत्पन्न, उत्पत्ति, उन्नति, उत्कृष्ट, उत्तम और उत्थान, उत्कंठा, उल्लेख, उन्मुक्त और उत्सर्ग। तो क्या आया इसके अंदर? उत उपसर्ग। उत पे चलते हैं तो उद्गम है, उद्भव है, उद्भिज है, उद्घाटन है और उद्बोधन है, यानी इसका अर्थ होता है ऊपर या फिर उत्कर्ष। ठीक है, ऊपर चलते हैं तो उपदेश, उपवन, उपमंत्री, उपहार, उपाध्यक्ष, उपदिशा, उपग्रह, उपवेद और उपनेत्र। ठीक है, जिसका मतलब होता है निकट, सदृश यानी कि गौड़। ठीक है, दुर और दुस उपसर्ग की बात करें तो भाई दुर्जन, दुर्गम, दुर्दशा, दुराचार, दुर्लभ, दुर्गुण, दुर्गति, दुर्योधन, दुर्गंध, दुर्भावना, ये दुर के उदाहरण हैं। ठीक है, अब दुस के देखें तो दुस्साहस, दुष्परिणाम, दुष्कर्म, दुष्कर, दुष्चरित्र और दुस्वप्न। क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई? तो दुर और दुस उपसर्ग के उदाहरण देख लिए, क्लियर है? इसका मतलब है बुरा या फिर कठिन। आगे बढ़ के चलते हैं तो नी के देख लेते हैं। तो नी उपसर्ग में निवारण आ गया, निपात आ गया, नियोग है, निषेध है, निमग्र है, निकामी है, निजोर है, निगूढ़ है, निष्ठा है, निरोध है, आ, आ, निकर है, निज है, निबंध है, निदेशक है, नियंत्रण है, नियुक्ति है, निलंबन है, निगम है, निधन है, निवास है, निदान है, निपुण है, नियोजन है। ये किसके हैं? ये नि उपसर्ग के उदाहरण। क्लियर? अब चलते हैं किस पर? निर और निस। तो निर के देख लें, निरंजन हो गया, निराशा, निरंतर, निरपराध, निरस्त, निराकार, निरादर, निराधार, निराशय और निरुत्साह। तो ये निर के हैं। निरुपाय, निरोग, निर्गुण, निर्जल, निर्णय, निर्दोष, निर्बल, निर्भीक, निर्मम, निर्यात, निर्वाह। अब निस के देखते हैं, निसार हो गया। अब निसार के देख निस के देखते हैं तो निसार है, निस्तार है, निश्चित है, निश्चय है, निषेध है, निष्फल है, निष्पाप है और निशेष है। तो निर और निस उपसर्ग के उदाहरण देख लिए। अब चलते हैं किस पर? परा उपसर्ग पर, जिसका मतलब होता है उल्टा। ठीक है, पराजय, पराभव, पराक्रम, परामर्श, पीछे या उल्टा। परि का मतलब आसपास, चारों तरफ। ठीक है, परिपाक, परिपूर्ण, परिमित, परिश्रम, परिवार, परिजन, परिक्रम, परिणाम, परिवर्तन, परिकल्पना, परिधान, परितोष, परिणय, परिमार्जन, परिसर, परिज्ञान, परिधि और पर्याप्त। ये क्या है? इसमें क्या उपसर्ग है? इसमें परिउपसर्ग है।
आगे बढ़ते हैं। प्र उपसर्ग का अर्थ अधिक, प्रकोप, प्रबल, प्रपिता, प्रख्यात, प्रबंध, प्रगति, प्रचुर, प्रसिद्ध, प्रपौत्र, प्रभाव, प्रचार, प्रणीत, प्रदान, प्रगाढ़, प्रमाद, प्रणय, प्रणयन, प्रगीत, प्रस्तुत, प्रमुख, प्रस्थान, प्रकृति, प्रति उपसर्ग के उदाहरण हैं। ठीक है, ये प्र के इसके अंदर पे आ गया। अब प्रति उपसर्ग के देखें तो प्रति मतलब उल्टा, सामने, हर एक। इसमें आ गया प्रति, प्रतिकार, प्रतिकूल, प्रतिक्रिया, प्रतिक्षण, प्रतिक्षण, प्रतिघात, प्रतिच्छाया, प्रतिज्ञा, प्रतिदिन, प्रतिध्वनि, प्रतिनिधि, प्रतिबिंब, प्रतिरूप, प्रतिवर्ष, प्रतिवाद, प्रतिवादी, प्रतिस्पर्धा, प्रतिहिंसा, प्रतीक्षा, प्रत्यक्ष या फिर प्रत्येक। ये किसमें है? ये प्रति में। इसमें क्या है? इसमें आ गया प्रति उपसर्ग। ठीक है, इससे पहले था परा उपसर्ग, ये है प्रति उपसर्ग। ठीक है, डिटेल में बता दिया है, इससे ज्यादा आएगा नहीं, इससे बाहर आएगा नहीं, ध्यान में रखना इस चीज का। ठीक है, तो इससे ज्यादा आएगा नहीं, इससे बाहर आएगा नहीं, ये ध्यान में रखना। एक बार नहीं, दो बार नहीं, बार बार इसको जब तक आपको उपसर्ग ना आ जाए तब तक इस वीडियो को देखते रहे। क्लियर है? इस क्लास को बार बार रिपीट करके देखना, ये आपके आगे तक काम आएगी, ये आपको आगे तक काम आएगी। ठीक है, कभी नहीं भूल पाओगे आप। वे उपसर्ग की बात करें तो भाई भिन्न, विशेष, जैसे कि विकार, विक्रम, विख्यात, विघटन, विजय, विज्ञान, वितान, विदीर्ण, विदेश, विधवा, विधान, विनंती, विनय, विनाश, विपक्ष, विपाक, विफल, विभेद, वियोग, विलाप, विलोचन, विवादवी, विशेष, विसंगति, विस्मरण और विहार। इसमें क्या आया? इसमें आया वे उपसर्ग। अब सम उपसर्ग पे चलते हैं। उत्तम, सात, पूर्ण, संकीर्ण, संगत, संगम, संगीत, संगठन, संचय, संचार, संजय, संज्ञा, संतुष्ट, संतोष, संधान, संपर्क, संबंध, संभव, संभव, संयम, संयोग, संवहन, संसार, संस्कार, संस्कृत, संहार, संदेश, समाचार, संपूर्ण, सम्मान, सम्मुख, सम्मोह। क्या हो गया? सम उपसर्ग के उदाहरण है, सम उपसर्ग के उदाहरण है। ठीक है, इससे बाहर नहीं आएगा, ध्यान में रखना। सु उपसर्ग पे चलते हैं, मतलब अच्छा या अधिक या सुकर्म, सुकृत, सुगंध, सुगति, सुगम, सुग्रास, सुचरित्र, सुजन, सुपरिचित, सुपात्र, सुपुत्र, सुभाषित, सुमन, सुमार्ग, सुलभ, सुशिक्षित, सुशील और स्वल्प। इसमें आया है सु उपसर्ग।
क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई? चलो भाई वेरी गुड। थक गए? <laughs> अभी और भी है भाई, चलो भाई थके तो नहीं? चलो वेरी गुड। अब आगे लेके चलते हैं। अब आगे क्या है? अब आगे हमारा अरबी, उर्दू और फारसी के उपसर्ग। अभी अरबी, उर्दू और फारसी के उपसर्ग रह गए हैं, ठीक है भाई। हिंदी में बोल तो लेते हैं, जो मर्जी बोल लो। अब इसमें मिक्सअप हो जाता है, खिचड़ी पक जाती है। इसके अंदर हम उर्दू के भी शब्द इस्तेमाल कर लेते हैं, हिंदी के भी शब्द इस्तेमाल कर लेते हैं, है ना, इंग्लिश के भी शब्द इस्तेमाल कर लेते हैं, अरबी फारसी के भी शब्द इस्तेमाल कर देते हैं। बट हमको अगर बोला जाए कि इनको अलग अलग डिफाइन करो, ये अरबी का कौन सा है, उर्दू का कौन सा है, फारसी का कौन सा है, इंग्लिश का शब्द कौन सा है, तो हम शायद ये डिफाइन नहीं कर पाएंगे, थोड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। तो हिंदी के प्रमुख रूप में से प्रयोग होने वाले अरबी, उर्दू और फारसी के उपसर्ग की संख्या उन्नीस है। इनकी भी संख्या है, है ना, प्रयोग के आधार पर, प्रयोग के आधार पर अरबी, उर्दू और फारसी के उपसर्ग उदाहरण और अर्थ सहित, जैसे कि अल, अलबत्ता, अलगरज, यानी कि इसके अंदर अल उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। कमजोर, कम वक्त, कम अक्ल, इसके अंदर कम का इस्तेमाल किया है, ठीक है। कहते हैं ना तुम तो कमबख्त, कमबख्त इश्क है ना, कमबख्त, तो ये कमबख्त में कम जो है वो जो है क्या है, उपसर्ग है, ठीक है। खुश नसीब, खुशखबरी, खुशहाल और खुशबू, ठीक है। इसी तरीके से गैर हाजिर, गैर कानूनी, गैर मुल्क, गैर जिम्मेदार, इसमें गैर का इस्तेमाल हुआ है। आगे बढ़े, चलो। दरअसल, दर हकीकत, इसमें दर इस्तेमाल है। इसी तरीके से ना पसंद, ना समझ, नाराज और नालायक में ना उपसर्ग है, है ना। फिलहाल में फिल उपसर्ग है, है ना। इसी तरीके से फी आदमी, फी, ठीक है। और बनाम, बदौलत, बदस्तूर, बगैर, इसमें बा इस्तेमाल हुआ है। बदमाश, बदनाम, बदकिस्मत, बद बदबू, तो इसमें बद का इस्तेमाल हुआ है। इसी तरीके से दरख्वास्त, दर्दा दर्द, बर्खास्त, तो इसके में क्या है, इसमें बर्खास्त में इसमें बर का इस्तेमाल हुआ, ठीक है। बर्दाश्त है ये, बर्दाश्त और बर्खास्त में बर का इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। बाकायदा, बाइज्जत, बा अदब और बा मौका, इसमें बा का इस्तेमाल हुआ है। बेईमान, बेइज्जत, बेचारा, बेवकूफ, इसके अंदर बे है।
और इसी तरीके से बिल आखिर और बिल्कुल में बिल का इस्तेमाल किया गया है। आगे चलें तो बिला वजह, बिला शक, बिला है। लापरवाह, लाचार, लावारिस और लाजवाब, ये अलग से शब्द लग रहे होंगे आपको शब्दों को, ये क्या है, उर्दू, फारसी और अरबी के शब्द हैं, ठीक है। सरताज, सरदार, सरपंच और सरकार में सर है। इसी तरीके से हमदर्दी, हमराह, हम उम्र और हमदम में हम का इस्तेमाल किया गया है। इसमें सर है, इसमें ला, इसमें बिला। इसी तरीके से हर दिन, हर साल, हर एक और हर बार में हर इस्तेमाल किया है। क्लियर हो गया? आगे बढ़े, चलो और आगे की तरफ लेके चलते हैं। अब अंग्रेजी के भी उपसर्ग होते हैं। आपको लगता है कि भाई संस्कृत के पढ़ लिए है ना, हमने हिंदी के पढ़ लिए, अरबी, फारसी, उर्दू तक के पढ़ लिए, अंग्रेजी में होंगे कि नहीं होंगे? अरे अंग्रेजी में भी होते हैं भाई, क्या बात कर दी। तो हिंदी में मुख्य रूप से प्रयोग करने वाले अंग्रेजी के उपसर्गों की संख्या है छह। क्लियर? सब, ध्यान से समझना, sub, deputy, vice, general, chief और हेड, ये छह उपसर्ग जो कि इंग्लिश के हैं, इंग्लिश में इस्तेमाल किए जाते हैं। अंग्रेजी के उपसर्ग उदाहरण अर्थ सहित पहले लेते हैं सब। सब मतलब किसी के अधीन या नीचे, जैसे कि सब जज, जज के नीचे होता है, जज के अधीन। सब कमेटी, एक कमेटी होती है और उसके अधीन जो काम करती है कहते हैं सब कमेटी का गठन कर दिया है, सब कमेटी। इसी तरीके से सब इंस्पेक्टर होता है, एक होता है इंस्पेक्टर, एक होता है सब इंस्पेक्टर, यानी कि इंस्पेक्टर के अधीन होता है, इंस्पेक्टर के नीचे होता है। क्लियर? इसके बाद होता है डिप्टी। डिप्टी का मतलब होता है सहायक। क्या होता है? सहायक। जैसे कि डिप्टी कलेक्टर, एक तो कलेक्टर होता है, एक होता है डिप्टी कलेक्टर। डिप्टी कलेक्टर क्या होता है? ये कलेक्टर का सहायक होता है, ठीक है, यानी कि कलेक्टर की जो है सहायता करने वाला, आप कह सकते हो इस तरीके से हेल्प करने वाला, है ना। डिप्टी मिनिस्टर, एक होता है मिनिस्टर, एक होता है डिप्टी डिप्टी मिनिस्टर, है ना। डिप्टी रजिस्ट्रार, नाम सुना है ना आपने, एक होता है रजिस्ट्रार, एक होता है डिप्टी रजिस्ट्रार, यानी कि हेल्प करने वाला, सहायता करने वाला, सहायक। इसी तरीके से वाइस, ये भी सहायक होता है, है ना। वाइस राय कहते हैं ना, वाइस राय। वाइस चांसलर, एक कॉलेज में चांसलर होता है, एक होता है वाइस चांसलर, है ना, ये भी सहायक होता है। वाइस प्रेसिडेंट, जब प्रेसिडेंट नहीं होगा तो भाई वाइस प्रेसिडेंट जो है वो अपने अधिकारों का इस्तेमाल करता है, है ना, लेकिन तब तक वो प्रेसिडेंट की सहायता ही करता है, सहायक के रूप में ही काम करता है, फाइनल डिसीजन। लेकिन जब जो मुख्य व्यक्ति जो होता है जिसकी वो सहायता करता है वो नहीं होता है तो उसकी शक्तियां उसके समान हो जाती हैं, ठीक है, सहायक के तौर पे। इसी तरीके से जनरल जो प्रधान होता है, जैसे कि जनरल मैनेजर, है ना, जनरल सेक्रेटरी, यानी कि इसकी जो मुख्य, ये जो होता है ना, मुख्य भूमिका में होता है, है ना, किसी पार्टी का जनरल सेक्रेटरी अपने आप में प्रधान होता है, बहुत बड़ी चीज होती है, एक पद है ये। इसी तरीके से चीफ, जैसे कि चीफ मिनिस्टर है ना, chief minister, deputy chief minister, ये बोल सकते हो आप, है ना। तो क्या आ गया, डिप्टी आ गया सहायक के रूप में, चीफ मिनिस्टर की सहायता ही तो करता है वो डिप्टी। मुख्य कौन होता है, chief minister, chief minister, deputy chief minister, chief engineer, deputy chief engineer, chief secretary, है ना, इसी तरीके से। और लास्ट में आता है हेड, यानी कि मुख्य, जैसे कि हेड मास्टर साहब, गांव में क्या होते हैं, हेड मास्टर साहब आ गए, जो कि स्कूल का हेड होता है, हेड मास्टर। क्लियर हो गया। हेड क्लर्क यानी कि मुख्य क्लर्क बोला जाएगा इसको, मुख्य क्लर्क की श्रेणी में रखा गया। तो इस तरीके से अंग्रेजी में उपसर्गों की संख्या होती है छह। क्लियर। सब हो गया, डिप्टी हो गया, वाइस हो गया, जनरल हो गया, चीफ हो गया और हेड हो गया। क्लियर हो गया। अब आगे लेके चलते हैं। अब उपसर्ग से समान, उपसर्ग के समान प्रयुक्त होने वाले संस्कृत के अव्यय शब्द की बात करें तो भाई जो उपसर्ग के समान प्रयुक्त होते हैं ये हमने पढ़ लिया शायद, है ना। अध, अधः पतन, अधोगति, अधोमुखी, अधोलिखित। इसी तरीके से अंतःकरण, अंतःपुर, अंतर्मन, अंतर्देशी, है ना, अशोक, अकाल, अनीति, चिरंजीवी, चिरकुमार, चिरकाल, चिरायु, पुनर्जन्म, पुनर्लेखन, पुनर्जीवन, है ना, पुनर्, चिर, अ, अंत, अध, ये उपसर्ग इस्तेमाल हुए हैं संस्कृत के अव्यय शब्द। इसी तरीके से बहिर्गमन, बहिर्जगत, सज्जन, सत्कर्म, सदाचार, सत्कार्य, पुरातत्व, पुराव्रत, समकालीन, समदर्शी, समकोण, समकालिक, सहकार, सहपाठी, सहयोगी और सहचर। क्लियर हो गया? बात समझ में आ गई? यहां तक चीजें समझ में आ गई? भाई उपसर्ग डिटेल में पढ़ाए हमने। उपसर्ग जो है आप कभी जीवन में नहीं भूलोगे, इसको बार बार रिपीट करके देखना, बार बार इसको देखना जो है हमेशा के लिए आपको याद हो जाए, है ना। इसलिए मैं बहुत बेहतरीन तरीके से एक एक चीज जो है वो हमने आपको डिफाइन की है। आप कुछ प्रश्न उत्तर ले लेते हैं, जैसे कि वो शब्दांश जो किसी शब्द के पूर्व जोड़ा जाए क्या कहलाता है। अगर प्रश्न आ गया तो क्या लिखोगे आप, बताइए? ए है, बी है, सी है या फिर डी है, बताओ। किसी शब्द के पूर्व जोड़ा जाए और कहलाता है, क्या कहलाता है? तो शब्द के शुरू में जो जोड़ा जाता है वो होता है क्या भैया? उपसर्ग होता है, जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा। कोई डाउट तो नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। प्रत्यय है नहीं, प्रत्यय लास्ट में जुड़ता है, है ना। जैसे शुरुआत में जोड़ा जाता है वो उपसर्ग कहलाता है, जो लास्ट में होता है शब्द के लास्ट में वो होता है प्रत्यय। ठीक है, समास नहीं है, संधि नहीं है। A is the right answer. अत्यधिक में कौन सा उपसर्ग है? अत्यधिक में अति है, अनु है, अभि है या फिर आ है। अति, अत्यधिक। तो क्या निकल के आ रहा है? हाँ बिल्कुल, वेरी गुड। तो A is the right answer, अति उपसर्ग होगा। इसके बाद चलते हैं प्रतिकूल। प्रतिकूल में कौन सा उपसर्ग है? तो दुस, नि, पर या फिर प्रति। प्रतिकूल में जाहिर सी बात है प्रति is the right answer, D option हमारा एकदम करेक्ट होगा। इसी तरीके से स्वतंत्र में कौन सा उपसर्ग है? तो दुस, नि, स्व या फिर प्रति। ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा। बताइए, A B C D. A होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा। चलिए समय होगा समाप्त हमारा, C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। हिंदी में मूल उपसर्गों की संख्या कितनी है? प्रश्न अगर आ गया तो क्या बताओगे, क्या बताओगे? तो उपसर्गों की कोई निश्चित संख्या नहीं है, परंतु हिंदी में प्रमुख उपसर्गों की संख्या कितनी है भाई? तेरह है। इसको नोट डाउन कर लो। कौन कौन से उपसर्ग हैं वो सब आप देख लो। अगर लिखने के लिए आ जाए, बोलने के लिए आ जाए तो आप बोल सकते हो, बता सकते हो, समझा सकते हो, और अगर लिखने के लिए आ जाए तो उनको याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। आ, अन, का, कु, दु, नी, औ, अव, बर, सु, अद, उन, बर, बिन। ठीक है। इसी तरीके से उपसर्ग कितने भेद होते हैं? तो उपसर्ग के मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, तीन भेद होते हैं, जैसे कि तत्सम, तद्भव और आगत। आगत मतलब विदेशी। संस्कृत के प्रमुख उपसर्ग कितने हैं? तो संस्कृत में उपसर्गों की संख्या है बाईस। कितनी है? बाईस। अति उपसर्ग से बनने वाले पांच शब्द लिखिए। इस प्रकार का क्वेश्चन आ जाएगा। क्वेश्चन आएगा क्या कि अति उपसर्ग से बनने वाले पांच शब्द लिखिए। तो कौन कौन से लिख के आओगे आप? ठीक है, अतिशय, अतिरेक, अतिमानव, अत्याचार, अत्यंत, अतिक्रमण, अतिवृष्टि, अतिरिक्त, अत्यधिक। ठीक है, इस तरीके से आप पांच शब्द लिख कर आ जाना। अब आएगा या प्रति उपसर्ग से बनने वाले दस शब्द लिखो। ठीक है, तो कैसे लिखोगे आप? तो प्रति, प्रतिकार, प्रतिकूल, प्रतिक्रिया, प्रतिक्षण, प्रतिक्षण, प्रतिघात, प्रतीक्षाया, प्रतिज्ञा, प्रतिदिन, प्रतिध्वनि, प्रतिनिधि, प्रतिबंध, प्रतिरूप, प्रतिवर्ष, प्रतिवाद, प्रतिवादी, प्रतिस्पर्धा, प्रतिहिंसा, प्रतीक्षा, प्रत्यक्ष और प्रत्येक। तो ये हो गया प्रति उपसर्ग। क्लियर? और इसी के साथ क्या होता है भैया, हमारा चैप्टर समाप्त हो जाता है। क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई? तो क्या किया हमने, हमने आपको क्या कराए, हमने आज आपको उपसर्ग कराए। उपसर्ग की परिभाषा, उपसर्ग के अर्थ, उपसर्ग के भेद यानी प्रकार, कितने प्रकार के होते हैं, उपसर्ग का वर्गीकरण कर दिया हमने आपको। साथ ही साथ कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न भी करे हमने, ऑब्जेक्टिव भी किए, आपको सब्जेक्टिव भी कराए। और इसी के साथ हमारा आज का जो लेक्चर है यहाँ पर समाप्त होती है। आज की क्लास बच्चों यहाँ समाप्त होती है। मिलते हैं अगली क्लास में एक नई एनर्जी के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक हमें दो इजाजत और आप बने रहो डाउटनट के साथ। नमस्कार, जय हिंद।